हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं कि आप सब बहुत अच्छे होंगे। आपके सामने यहाँ पर चार नंबर्स दिखाई दे रहे हैं, बहुत ध्यान से देखिए। किसी के भी विषय में अगर आपको ये जानना है कि वो आपके बारे में क्या सोचते हैं, उनके दिल में आपके लिए क्या है, ठीक है, तो ये चीज़ें आज हम देखेंगे। चार नंबर है तो आप अलग-अलग नंबर पर डिफरेंट डिफरेंट पर्सन को रख कर ये चीज़ देख सकते हैं। जनरल रीडिंग है, सभी के साथ कनेक्ट हो जाए ये बिल्कुल ज़रूरी नहीं है, तो आप चाहें तो इसको एक एंटरटेनमेंट के रूप में देखिए। पर्सनल रीडिंग मैं यूट्यूब से नहीं लेती हूँ, तो अगर आपको कमेंट बॉक्स में कोई रिप्लाई करता है मेरा नंबर लिख के, जो कि फ़ेक है, फ्रॉड है, तो इन सारी बातों पे ध्यान मत दीजिएगा। मैंने बहुत बार आप सबको बताया है, इस बात का ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो चार नंबर हैं, बहुत ध्यान से देखिए, जिनके बारे में भी आपको जानना है कि वो आपके बारे में क्या सोच रहे हैं, उनके दिल दिमाग में आपके लिए क्या है, तो बहुत ध्यान से देखिए और चुन लीजिए कोई एक नंबर, या फिर आपके जीवन में एक से ज़्यादा पर्सन है तो आप एक से ज़्यादा पर्सन के लिए देख सकते हैं कि उनके मन में आपके लिए क्या है, क्या छुपा हुआ है, ठीक है। तो चलिए देखते हैं। Number first, number second, number third, number four. आपके सामने यहाँ पर चार कार्ड्स दिखाई दे रहे हैं। आपने जो नंबर चुना था, जिसके लिए चुना था, ये ध्यान रहिए, ठीक है। कभी-कभी क्या होता है ना, जब हम एक से ज़्यादा पर्सन के लिए देख रहे होते हैं तो हम गलती कर बैठते हैं। कभी कोई नंबर किसी के लिए चुन लेते हैं तो भूल जाते हैं, जब देखने चलते हैं कि कौन सा नंबर किसके लिए चुना था, तो ये नहीं होना चाहिए। आइए देखते हैं नंबर फर्स्ट हमें क्या पता चलता है कि आप जिसके बारे में सोच रहे हैं वो आपके बारे में क्या सोचते हैं। हर बार मैं आपको ये बात ज़रूर कंफर्म क्लियर कर दूं, देखिए ये जनरल रीडिंग है, इस बात का ध्यान रखिएगा। ज़रूरी नहीं है कि आपके साथ कनेक्ट हो, और हो भी सकता है कि कनेक्ट हो जाए, ठीक है। आइए देखते हैं नंबर फर्स्ट हमें क्या पता चलता है। जिसके लिए भी आप देख रहे हैं वो आपके लिए बहुत पॉजिटिव हैं, और कुछ मतलब कुछ समय पहले आपके लिए उनके विचार बहुत नेगेटिव हो गए थे। आपके लिए सोच उनकी थोड़ी सी थी, मतलब कि आप अच्छे व्यक्ति नहीं हैं, या फिर जो भी करते हैं अपने लिए करते हैं, धोखा दे सकते हैं, आप पे ट्रस्ट नहीं कर रहे थे, मतलब डाउट था उनको आपके जो भी कुछ आप दिखाते थे जिस हिसाब से नेचर, तो उनको शक था आपके ऊपर कि शायद आप अच्छे इंसान नहीं हैं। लेकिन जैसे जैसे समय बीता है अब वो आपके बारे में बहुत पॉजिटिव हो गए हैं, काफ़ी अच्छा सोचने लगे हैं। उनको लगने लगा कि नहीं, आपके विषय में जो राय थी उनके मन में वो बिल्कुल गलत थी। आप एक बहुत ही अच्छे इंसान हैं, अपने में रहने वाले इंसान ज़रूर हैं, लेकिन किसी को धोखा नहीं दे सकते हैं, किसी को चीट नहीं कर सकते हैं, खुशी की तलाश में रहते हैं, लोगों को खुश रखना चाहते हैं, खुद को खुश रखना चाहते हैं, खुद के लिए बहुत कुछ करना चाहते हैं। एक ऐसे इंसान हैं जो बहुत साधारण से हैं, बहुत मतलब आपको लोगों को दिखावा आपको पसंद नहीं है, तो बहुत ही सिंपल तरीके के व्यक्ति हैं आप। वो अभी आपके बारे में ये सारी चीज़ें सोच रहे हैं, ठीक है। नंबर फर्स्ट आपने जिसके लिए भी चुना है, ये व्यक्ति पहले तो आपके बारे में उतना अच्छा नहीं सोचते थे, लेकिन अभी इनकी कुछ वही महीनों में, कुछ दिनों में, कुछ हफ्तों में इनके जो विचार हैं वो आपके लिए चेंज हुए हैं और अभी जो विचार हुए हैं उनको ये लगने लगा है कि नहीं, आप अब जो हैं, जो वो समझ रहे हैं आपको, वो अब आप वैसे ही व्यक्ति हैं, अब तक वो आपको गलत समझ रहे थे। तो इस चीज़ का उनको थोड़ा सा मन में है भी कि वो क्यों आपके बारे में इतना गलत सोचते थे। ठीक है, number फर्स्ट। आइए देखते हैं number सेकंड हमें क्या पता चलता है कि वो आपके बारे में क्या सोचते हैं, उनके दिल में आपके लिए क्या है। थ्री ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी है। उनको ऐसा लगता है कि आप इंतज़ार कर रहे हैं, उनका वेट कर रहे हैं, किसी समय का वेट कर रहे हैं, किसी चीज़ का वेट कर रहे हैं। आप समय मतलब चीज़ों में बहुत समय लेते हैं, कोई डिसीजन हो तो समय लेंगे, कोई बात हो तो समय लेंगे। आप एक ऐसे व्यक्ति हैं जो बहुत सोच समझ कर एक चीज़ को करते हैं, बहुत प्लान के साथ करते हैं और इसीलिए जीवन में आप सफल भी होते चले जाते हैं और ये चीज़ उनको बहुत अच्छी लगती है आपकी। वो आपको समझते तो हैं, लेकिन वो कभी-कभी ऐसा लगता है कि शायद कुछ ऐसा है जो वो नहीं जानते हैं। एक बहुत अट्रैक्शन है यहाँ पर आपके प्रति, एक आकर्षण है। उन्हें ऐसा लगता है ना कि आप बहुत खूबसूरत इंसान हैं, लेकिन उनको साथ में ये भी डाउट लगता है कि कुछ तो ऐसा है जो आप छुपाते हैं। तो आपके पूरे नेचर को वो समझ नहीं पाए हैं, लेकिन इतना जानते हैं कि आप दिल के बहुत अच्छे व्यक्ति हैं। आप जो काम करते हैं, मतलब जिस तरीके से आप चीज़ों को प्रेजेंट करते हैं या बात करते हैं या कोई भी फैसला होता है सामने ले आते हैं, तो हमेशा उस चीज़ में एक क्वेश्चन मार्क होता है कि मतलब आप ऐसा क्यों कर रहे हैं। तो ये इंसान आपको जान कभी नहीं जान पा रहे हैं, number सेकंड। ठीक है, थ्री ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी है। उनको इतना तो पता है कि आप अपने भविष्य को लेके बहुत सीरियस हैं, आप अपने करियर को लेके बहुत सीरियस हैं, आप जो करना चाहते हैं उसको लेके बहुत सीरियस हैं। उनको ऐसा लगता है कि आप अपने करियर पे ज़्यादा फोकस हैं, ठीक है, और आपने कोई सपना देखा है, कोई ड्रीम आपका है, उसे आप पूरा करना चाहते हैं और उसके लिए आप चीज़ों को प्लान करते हैं। और रास्ते में बहुत सारे लोग आपको मिलते हैं, तो मतलब ये नहीं सबको आप धोखा देते हैं, यूज़ करते हैं, नहीं, मतलब हाँ, मतलब इतना है कि अपने लिए आप चीज़ों को रखते हैं कि ये इंसान आपके काम आएगा, तो उसको आपको कहीं नहीं जाने देना। इस तरीके से वो आपको देखते हैं। थ्री ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी है, एक फायर एनर्जी में देखते हैं, एक ऐसा इंसान जो अपने करियर को लेके बहुत फोकस है, जिसकी बहुत सारे सपने हैं, तो इस तरीके का वो आपको देख रहे हैं थ्री ऑफ वॉन्ड्स में। ठीक है, आइए देखते हैं number तीन हमें क्या पता चलता है कि आपने जिसके लिए चुना है वो आपके बारे में क्या सोचते हैं, उनके दिल दिमाग में आपके लिए क्या है, कैसे विचार हैं आपके लिए। अगर आप कमेंट नहीं करते हैं ना तो प्लीज़ कमेंट ज़रूर किया कीजिए, एनर्जी से अगर कनेक्ट होना है तो। ठीक है, number तीन आपने जिसके लिए भी चुना है ये इंसान आपके लिए बहुत पॉजिटिव है, आपके लिए बहुत अच्छा सोचते हैं, आपको अपने जीवन में एक रोशनी की जैसे देखते हैं और उनको ऐसा लगता है कि आप जहाँ भी जाएंगे खुशियाँ ही बिखेरेंगे, जहाँ भी जाएंगे खुशियाँ ही लेकर जाएंगे। और आप एक ऐसे इंसान हैं जो बहुत लकी पर्सन है, ईश्वर का आशीर्वाद रहता है आपके साथ हमेशा। जहाँ भी जाते हैं बहुत पॉजिटिव, मतलब एक तरीके की वहाँ पे वहाँ का आसपास का वातावरण हो जाता है। आपको जीवन के प्रति बहुत सकारात्मक सोच वाला इंसान समझते हैं।
बहुत खूबसूरत समझते हैं, ये भी है, मतलब फिज़िकली बहुत खूबसूरत हैं और दिल के भी बहुत खूबसूरत इंसान हैं, बहुत अट्रैक्शन है, लेकिन आपकी रिस्पेक्ट बहुत करते हैं, आपको सम्मान देना चाहते हैं। मतलब लाइफ में आपने जो भी किया है उस हिसाब से वो देखते हैं कि आप एक सच में एक बहुत बेहतरीन इंसान हैं, एक अच्छे दोस्त हैं, एक अच्छे लाइफ पार्टनर हैं। मतलब जीवन में आपके जितने भी रिश्ते हैं उसमें आप बेस्ट हैं, ठीक है। आपने जीवन में हर एक रिश्ते को बहुत अच्छे से निभाया है और आगे भी आप रिश्तों को निभाना जानते हैं। इस तरीके का इंसान वो आपको देख रहे हैं, सन की एनर्जी में देख रहे हैं, बहुत पॉजिटिव एनर्जी, ठीक है। आइए देखते हैं number चार हमें क्या पता चलता है कि आपने जिसके लिए चुना है वो आपके बारे में क्या सोचते हैं, उनके दिल में आपके लिए क्या है। उससे पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिएगा। कमेंट नहीं करते हैं तो करना स्टार्ट कीजिए अगर आप चाहते हैं कि एनर्जी आपसे हमेशा कनेक्ट रहे तो, ठीक है। आइए देखते हैं number चार, फाइव ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी है number चार। आपके पर्सन अभी सोच रहे हैं कि आप लाइफ में बहुत स्ट्रगल कर रहे हैं, बहुत मेहनत कर रहे हैं, बहुत परिश्रम कर रहे हैं और बहुत परिश्रम आप करते हैं भी अपने लाइफ में। उसके बाद ही आपने जीवन में जो भी पाया है, बिना मेहनत के आपने नहीं पाया, आपने बहुत संघर्ष किया है। आज आप जो भी हैं अपनी मेहनत से हैं, आप भाग्य के भरोसे नहीं बैठते हैं। थोड़ा सा आपको गुस्से वाला इंसान समझते हैं, एक फायर एनर्जी वाला व्यक्ति देखते हैं। आपके लिए उनके दिल में बहुत रिस्पेक्ट है क्योंकि एक इंसान है जो जीवन में जिसने बहुत मेहनत से ही चीज़ों को हासिल किया। देखिए उनको साथ में ये भी लगता है कि आपको गिराने वाले लोग बहुत हैं, आपसे लड़ने वाले लोग बहुत हैं, आपके दुश्मन बहुत हैं। फाइव ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी है, चारों तरफ आप लोगों से मतलब एक तरीके से ऐसी एनर्जी से आप घिरे हैं जो हर वक्त आपके आपको गिराने में लगे हैं, ठीक है। तो उनको ऐसा लगता है कि आप एक ऐसे व्यक्ति हैं जो लाइफ में बहुत तरक्की करेंगे, लेकिन आपके रास्ते में बहुत सारी अड़चने भी हैं, ठीक है। कभी-कभी उनको ऐसा लगता है कि आपका जो नेचर है वो थोड़ा सा आपके लिए आपके जीवन को थोड़ा सा कठिन बना देता है, क्योंकि फायर एनर्जी में वो आपको देखते हैं। उनको ऐसा लगता है कि आप बहुत जल्दी नाराज़ हो जाते हैं, गुस्सा करते हैं, लड़ाइयाँ होती हैं, ऐसा उनको लगता है, ठीक है। आपके पर्सन आपको बहुत पॉजिटिव देखते हैं, अपने करियर को लेके आप बहुत फोकस रहते हैं और इस तरीके का व्यक्ति देख रहे हैं, ठीक है। अभी इस, इस टाइम पे इनकी एनर्जी आपके लिए ऐसी ही है, फाइव ऑफ वॉन्ड्स की, ठीक है। जीवन में आप संघर्ष कर रहे हैं और वो जानते हैं कि आपने जो भी कुछ हासिल किया आपने मेहनत से ही किया है। फिलहाल उनकी एनर्जी अभी आपको एक ऐसे योद्धा के रूप में देख रहे हैं जैसे कि जो इंसान बहुत संघर्ष कर रहा है, अपनों से ही लड़ रहा है, ठीक है। हर कीमत पे उसको जीवन में आगे बढ़ना है, ऐसे वो देख रहे हैं आपको, ठीक है। उम्मीद करते हैं आज की एनर्जी आपसे ज़रूर कनेक्ट हुई होगी। हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Bye friends.